हेलो स्टूडेंट्स, मैं सुधा स्वागत करती हूँ आप सबका आपके अपने चैनल Tayari Online में। आज हम डिस्कस करेंगे Worksheet नंबर 65। Worksheet नंबर 65 सामाजिक विज्ञान राजनीतिक विज्ञान का Worksheet है और ये Worksheet है क्लास टेंथ का। Worksheet है 15 December 2020 का। तो चलिए Worksheet स्टार्ट करते हैं। तो आज का हमारा टॉपिक है राजनीतिक दल, जो लिया गया है राजनीतिक विज्ञान से। तो बच्चों, आज के वीडियो में हम राजनीतिक दल की पुनरावृत्ति करेंगे। नीचे राजनीतिक दल से संबंधित प्रश्न दिए गए हैं, चलिए देखते हैं। पहला प्रश्न हमारा है, भारत में किस स्तर पर चुनाव सामान्यतः बिना राजनीतिक दलों के लड़े जाते हैं? अब देखिए, सामान्यतः जो चुनाव होते हैं उसमें कई राजनीतिक दल भाग लेते हैं, लेकिन यहाँ पूछा जा रहा है कि कौन सा ऐसा चुनाव है जिसमें राजनीतिक दल भाग नहीं लेते। नीचे चार ऑप्शन दिया गया है। पहला ऑप्शन हमारा है लोकसभा स्तर पर। तो बच्चों, लोकसभा स्तर पर जो भी चुनाव होता है उसमें राजनीतिक दल जो हैं वह भाग लेते हैं। दूसरा, राज्यसभा स्तर पर। राज्यसभा स्तर पर भी चुनाव होता है, उसमें भी राजनीतिक दल पार्टिसिपेट करते हैं। तीसरा है विधानसभा स्तर पर, तो इसमें भी राजनीतिक दल चुनाव लड़ते हैं। चौथा ऑप्शन हमारा है पंचायत स्तर पर। तो बच्चों, पंचायत स्तर पर जो चुनाव होता है उसमें राजनीतिक दल चुनाव नहीं लड़ते हैं, यानी यह चुनाव बिना राजनीतिक दलों के लड़े जाते हैं। तो ऑप्शन नंबर चार इसका करेक्ट आंसर होगा। दूसरा प्रश्न है, रिक्त स्थान की पूर्ति कीजिए। नीचे हमें रिक्त स्थान को भरना है। तो यहाँ देखिए, प्रश्न हमारा है डैश भारतीय जनता पार्टी का चुनाव चिन्ह है। तो बच्चों, भारतीय जनता पार्टी का चुनाव चिन्ह क्या है? कमल। तीसरा प्रश्न हमारा है, रेखांकित शब्दों को सही करके वाक्य को पुनः लिखिए। यहाँ जो रेखांकित शब्द है वह गलत दिया गया है, हमें इसे सही करना है। तो यहाँ कहा जा रहा है साइकिल राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी का चुनाव चिन्ह है। तो साइकिल की जगह आएगा घड़ी। घड़ी राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी का चुनाव चिन्ह है। तो साइकिल की जगह आप घड़ी लिखेंगे। चौथा प्रश्न हमारा है, नीचे दिए गए प्रश्न में दो प्राकथन दिए गए हैं, एक संकल्पना सौ और दूसरा कारण क। कथनों को पढ़िए और सही विकल्प का चयन कीजिए। तो देखिए, संकल्प सौ में कहा जा रहा है विकल्पहीनता लोकतंत्र के लिए खतरा है, और कारण क जो है उसमें कहा जा रहा है वंशवाद लोकतंत्र में विकल्पहीनता को बढ़ावा देता है।
तो बच्चों, हमारा आंसर हो जाएगा option number A. Option number A, संकल्प सौ एवं कारण क दोनों सही है एवं कारण संकल्पना की सही व्याख्या बता रहा है। अब देखिए, कारण में क्या कहा गया है? वंशवाद जो है वह लोकतंत्र में क्या है? विकल्पहीनता। अगर लोकतंत्र में वंशवाद चलता रहेगा तो आम लोगों को मौका नहीं मिलेगा। इसीलिए यहाँ संकल्पना स एवं कारण का दोनों सही है एवं कारण जो है वह संकल्पना की सही व्याख्या कर रहा है। अगला प्रश्न देखते हैं। प्रश्न संख्या पाँच है, निम्नलिखित कार्टून की व्याख्या अपने शब्दों में कीजिए। यहाँ देखिए, यह कार्टून दिया हुआ है, इसे हमें अपने शब्दों में इसकी व्याख्या करनी है। कार्टून पे क्या लिखा है यह ध्यान दीजिएगा, वन पार्टी कंट्री। क्या लिखा हुआ है बच्चों? वन पार्टी कंट्री, यानी उस कंट्री में सिर्फ एक ही पार्टी है। तो यहाँ हम लिख सकते हैं इसमें या इस कार्टून में, मैं यहाँ लिख रही हूँ, इसमें एक दलीय, वन कंट्री पार्टी कहने का मतलब है एक दलीय, एक दलीय व्यवस्था को दर्शाया गया है, जिससे क्या पैदा होता है? जिससे विकल्पहीनता पैदा होती है। तो यहाँ पे हम लिख सकते हैं जहाँ विकल्पहीनता क्या है? एक चुनौती है। तो यह विकल्पहीनता कैसे पैदा हुई? इस विकल्पहीनता का मुख्य कारण है एक पार्टी का होना। अगला प्रश्न हमारा है, शासक दल से आप क्या समझते हैं? तो बच्चों, शासक दल से हम क्या समझते हैं? शासक दल किसे कहा जाता है? चुनाव में जो दल विजय होता है, यानी जिस दल की जीत होती है, वह क्या कहलाता है? वह कहलाता है शासक दल। तो चलिए इसका उत्तर हम नीचे लिखेंगे। प्रश्न संख्या छः का उत्तर हम नीचे लिखेंगे, क्योंकि यहाँ देख रहे होंगे आप जगह जो है वह बहुत ही कम है। यहाँ देखिए इसका उत्तर हम इस प्रकार लिखेंगे, चुनाव में जिस दल को बहुमत प्राप्त होता है तथा सरकार का गठन करता है, उसे शासक दल कहते हैं। जैसे बच्चों, अभी किस दल का सरकार है? तो बीजेपी का सरकार है। तो यहाँ पे हम लिख सकते हैं बीजेपी। तो इस तरह से आप प्रश्न संख्या छः का उत्तर लिख सकते हैं। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न हमारा है, कौन सी दलीय व्यवस्था को लोकतंत्र के लिए अच्छा नहीं माना जाता है? तो किसे नहीं माना जाता है? तो एक दलीय व्यवस्था को लोकतंत्र के लिए अच्छा नहीं माना जाता है। क्यों अच्छा नहीं माना जाता है? क्योंकि इसमें विकल्पहीनता को बढ़ावा मिलता है। यहाँ आम लोग चुनाव नहीं लड़ सकते या वंशवाद हो जाता है। तो एक दलीय व्यवस्था जो होती है वह लोकतंत्र के लिए अच्छा नहीं माना जाता है। तो इसका सीधा सा आंसर आप यहाँ लिखेंगे, एक दलीय व्यवस्था। आठवां प्रश्न हमारा है, दल बदल से आप क्या समझते हैं? तो बच्चों, दल बदल से आप क्या समझते हैं? अब देखिए, दल बदल में क्या होता है, किसी पार्टी से चुनाव जीतने के बाद मंत्री क्या होता है, पैसा या पद की लालच में अपनी पार्टी से दूसरी पार्टी में चला जाता है। तो इसे हम कहते हैं दल बदल। तो यहाँ देखिए बच्चों, एक मंत्री का अपनी पार्टी को छोड़ दूसरी पार्टी में जाना दल बदल कहलाता है। अगला प्रश्न हमारा है, केंद्रीय सरकार में किस गठबंधन की सरकार है? तो बच्चों, अभी केंद्रीय सरकार में किस गठबंधन की सरकार है? एनडीए की सरकार है। किसकी है? एनडीए की। तो इसका उत्तर हो जाएगा एनडीए। एनडीए का फुल फॉर्म है राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन। एनडीए को हम राजग भी कहते हैं। ठीक है, राजग इसका शॉर्ट फॉर्म है। अगला प्रश्न हमारा है, वर्तमान में दिल्ली में किस शासक दल की सरकार है? तो बच्चों, आप हमें कमेंट में बताएँ कि वर्तमान में दिल्ली में किस शासक दल की सरकार है। तो आज का ये Worksheet यहीं समाप्त होता है। Worksheet आपको कैसा लगा आप हमें कमेंट करके अवश्य सूचित करें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को SUBSCRIBE कर लें, वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें। आप हमें इंस्टाग्राम, टेलीग्राम, ट्विटर और फेसबुक पर भी फॉलो कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो मिलते हैं अगले Worksheet में। आप सबका धन्यवाद।